दोस्तो यदि आप एक बिगिनर है या आपको प्लांट्स की केर करने का टाइम नहीं मिल पाता है तो ये एपिसोड स्पेशली आप की लिए है क्योंकि बहुत दिनों की रिसर्च के बाद हमने ऐसे टॉप टेन हाड़ी प्लांट्स शॉर्ट लिस्ट किये है जो बहुत ही कम केर में आसानी से ग्रो होते रहेंगे तो चलिए एक ही करकर जानते हैं इन सभी ब्यूटिफुल लो मिंटेनन्स इंडॉर प्लांट्स के बारे में हमारे लिस्ट पर नंबर टेन पर है फिडल लीफ फीक प्लांट्स दोस्तो यदि आप अपने रूम के कॉर्नर को फिल करने के लिए कोई बड़े पत्तो वाला प्लांट धून रहे है तो फिडल लीफ फीक आपके लिए एक बहुत अच्छा आप्शन है ये एक ट्रॉपिकल क्लाइमिट का प्लांट है इसलिए जहां हिमिडिटी जादा रहती है वहाँ ये बहुत अच्छे से ग्रो होता है इस प्लांट में अच्छी बात ये है कि एक बहुत ही अच्छा एयर प्यूरिफायर है साथ ही आपके रूम के हिमिडिटी लेवल को भी कम करता है बस आपको इसे ब्राइट इंडरेक सनलाइट में रखना है और इसे तभी पानी देना है जब इसकी मिट्टी लगबग दो इंच तक सूख जाए इसके अलावा महिने में बस एक बार आपको इसे आदा मुट्टी और्गनिक फर्टिलाइजर देना है फर्टिलाइजेशन और वाटरिंग इंटर्वल फिक्स रखे क्योंकि फिडल ली फीक प्लांट को कंसिस्टेंसी पसंद होती है हमारे लिस्ट पर नमबर 9 पर है एगलोनिमा जो की चाइनीज एवर ग्रीन के नाम से जाना जाता है ये एक बहुत ही अच्छा लो मेंटेनेंस वाला एयर प्यूरिफाइंग प्लांट है जो की कई सारे ब्यूटिफुल शेड्स और पैटन्स में आता है आप चाहे जो प्लांट कर ला सकते है पर अगर आपके घर में धूप कमाती है तो आप डार्क रीन कलर का एगलोनिमा प्रिफर करें क्यूकि इसमें क्लोरो फील सादा प्रेजेंट होता है इसके ब्यूटिफुल पैटन को बनाए रखने के लिए आपको इसे बस ब्राइट इंडरेक्शन लाइट में रखना होगा और इसे तभी पानी देना है जब इसकी मिट्टी की टॉप लेयर लगबग 2 इंच तक सूख जाए एगलोनिमा के लिए परफेक्ट सॉयल मिक्स आप गार्डन सॉयल, रिवर सैंड, कमपोस्ट और कोको पीट इन चारों को इकवल कॉंटिटी में मिक्स करकर बना सकते है आपको बस इसे साल में 2 बार फोटिलाइजर देना है फेबरिवरी और सैप्टेमबर में अब बात करते हैं हमारे 8 प्लांट की जो की है स्पाइडर प्लांट ये एक लो मिंटेनेंस वाला एर प्यूरिफाइंग प्लांट है आपको बस इसे डिरेक्ट सनलाइट से बचा कर ब्राइट इंडरेक्ट सनलाइट में रखना है और इसे तभी पानी देना है जब इसकी मिट्टी की टॉप लेयर लगबग देड इंच तक सूख जाए या ओन एवरेज आप इसे हफ़ते में एक बार भी पानी दे सकते है बस इसमें और वाटरिंग नहीं करनी है इसकी प्रॉपर ग्रोथ के लिए आप एक से देड बहीने में एक बार इसे थोड़ा सा और्गनिक फर्टिलाइजर या लिक्विट मैनियर भी दे सकते है और हाँ ये एक पेट फ्रेंडली प्लांट है तो आपको इसमें भी कोई फिक्र की बात नहीं है हमारे लिस्ट पर नमबर सेवन पर जगव बनाई है डम केन ने ये एक बहुत ही ब्यूटिफुल और्नमेंटल एयर प्यूरिफाइंग प्लांट है इसके ब्राइट ग्रीन कलर के बड़े पत्ते बहुत ही ज़ादा आई कैचिंग लगते है ये प्लांट इंडोर्स में लगभग 4-5 फिट तक बढ़ता है इसमें खास बात ये है कि ये लो लाइट को भी कई दिनों तक टॉलरेट कर लेता है पर आप अपने डम केन की प्रॉपर ग्रोध के लिए इसे ब्राइट इंडरेक सनलाइट में रखे और इसे तब ही पानी दे जब इसके मिट्टी की टॉप लेयर लगभग देड से 2 इंच तक सूख जाए इस प्लांट को लगाने के लिए आपको वेल रेंड सॉयल का यूज करना है और लास्ली डम केन की स्टैम और पत्ते थोड़े टॉक्सिक होते हैं तो इस बात का ध्यान रखे हमारे लिस्ट पर नमबर 6 पर है वंडरिंग जू जिसे इंच प्लांट के नाम से भी जाना जाता है ये एक बहुती ब्यूटिफुल लो डिमांडिंग प्लांट है इसे आप पॉट्स में या हैंगिंग बास्केट्स में दोनों में से किसी में भी लगा सकते है पर ये प्लांट हैंगिंग बास्केट्स में बहुत जादा अच्छा लगता है इसके पत्तों में आपको ग्रीन और वॉलेट कलर में आप्शन्स मिल जाएंगे आपको बस इसे bright indirect sunlight में रखना है और इसके मिट्टी की top layer एक से देड़ इंच तक सूखने पर इसे पानी देना है या on average आप इसे हफ़ते में एक बार भी पानी दे सकते है और हाँ ये plant pet friendly नहीं है इसलिए इसे hanging basket में रखना prefer करे हमारे लिस्ट पर नंबर 5 पर है bamboo plant ये एक बहुत ही popular वास्तू plant है और फैंक्शुई में भी इसे बहुत शुब माना गया है यदि आप किसी को कुछ gift देने की सोच रहे है तो bamboo plant एक बहुत ही सस्ता और अच्छा option है आपको बस इसे medium to bright indirect sunlight में रखना है और हफते में एक बार इसका पानी चेंज करना है कोशिश करे कि इसे पीने के साफ पानी में रखे ताकि ये properly grow हो पाए हमारे लिस्ट पर नंबर 4 पर है pathos जिसे आप सब लोग money plant के नाम से जानते होंगे ये एक बहुत ही beautiful वास्तु plant तो है ही साथ ही एक बहुत ही low demanding air purifying plant भी है money plant में आपको कई सारी varieties में options मिल जाएंगे money plant एक versatile plant है आप इसे मिट्टी या पानी दोनों में से किसी में भी रख सकते है अगर आप इसे मिट्टी में रख रहे है तो मिट्टी well drain और light रखे पानी जरूर चेंज करें आपको बसे से bright indirect sunlight में रखना है और on average हफ़ते में इसे दो बार पानी देना है last के जो तीन plants में आप सबसे share करने वाली हूँ ये तीन plants specially हमारे lazy और busy gardeners के लिए है क्योंकि इन plants को सुखा रहना जादा पसंद है नमबर थर्ड पर जगह बनाई है हमारे hardy medicinal plant aloe vera ने तो basically ये एक rough and tough low demanding air purifying plant है जो अपनी medicinal properties के कारण जाना जाता है इस plant का use hair care, skin care और कई सारे बिमारियों को ठीक करने के लिए किया जाता है क्योंकि ये एक succulent है मतलब इसके पत्तों में already पानी store होता है इसलिए आपको इसमें over watering बिल्कुल नहीं करनी है on average आपको इसे दो हफ्तों में एक बार पानी देना है और plant को लगाने के लिए welderan soil का use करना है और इसे bright indirect sunlight में रखना है और अगर आप इसे बाहर रख रहे है तो इसे आप तेश दूप से बचा कर semi shade में रखिए ये plant बहुती speed से बढ़ता है इसलिए इसकी roots को फैलने के लिए enough space की जरुरत होती है इसलिए इसे लगाने के लिए tub का use करे ताकि ये अच्छे तरीके से grow हो पाए और रही बात fertilizer की तो आप इसे बस दो महीने में एक बार एक मुट्टी organic fertilizer दे सकते है हमारे list पर नमबर 2 पर है Sunseveria जो commonly snake plant के नाम से जाना जाता है दिखने में तो ये plant stylish दिखता है ही पर इसमें खास बात ये है कि एक बहुत ही अच्छा air beautifying plant है और ये आप से जादा कुछ नहीं मांगता क्योंकि ये भी एक succulent है और इसके पत्तों में already पानी stored होता है इसलिए आपको इसमें over watering नहीं करनी है इसके मिट्टी भी well rain रखना है ताकि इसकी जड़े खराब ना हो पाए On average आपको इसे summers में एक देढ़ हफतों में एक बार पानी देना है और winters में आप इसे दो हफतों में एक बार पानी दे सकते है और lastly इसके proper growth के लिए आपको इसे bright indirect sunlight में रखना है हमारे लिस्ट पर number first पर है ZZ plant दोस्तों यदि आपको gardening का time नहीं मिल पाता है तो ZZ plant आपके लिए एक perfect option है क्योंकि इस plant की demand आपसे बहुती कम होती है और हमारे ZZ plant की खास बात ये है कि ये जितना ज़्यादा cute बाहर से दिखता है उतना ही अंदर से rough and tough plant है और एक और बात अगर आपके घर में धूप कमाती है तब भी आप ZZ plant को घरला सकते है क्योंकि ये एक ऐसा plant है जो low light में भी बहुत अच्छे से survive करता है पर अगर आप अपने plant की बहुत अच्छी growth साते है तो आप इसे medium to bright indirect sunlight में रखिए और रही बात watering की तो summers में आप इसे देड़ हफ़तों में एक बार पानी दे सकते है और winters में आप इसे दो हफ़तों में एक बार पानी दे दीजिए वीडियो useful लगी होंगी तो इससे like और share जरूर करें आज की वीडियो में बस इतना ही हम फिर मिलेंगे हमारी next interesting वीडियो के साथ